इंडिया टुडे और नेशन ऑफ द मूड के सर्वे के मुताबिक 2024 में उत्तर प्रदेश में उन 50 फीसदी वोटों के साथ में 70 सीटों का अनुमान है। हमारे साथ बात करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री अनिल राजभर हैं। अनिल जी, क्या कहेंगे जिस तरीके से लगातार आपकी सरकार उत्तर प्रदेश में है, लेकिन लोकसभा चुनाव में हमारे सर्वे के मुताबिक 70 सीटें bjp ला रही है, उनचास प्रतिशत के लगभग वोट शेयर होगा।
देखिए, अभी 2023 की शुरुआत हो रही है, 2024 में चुनाव होने हैं। 50% से ज्यादा का लक्ष्य लेकर हम सब लोग चल रहे हैं। संगठन ने ये तय किया है, उत्तर प्रदेश की सरकार ने ये तय किया है कि इस बार पूरा उत्तर प्रदेश जीतकर हम लोग मोदी जी को देने वाले हैं। सभी संसदीय क्षेत्रों पर कैसे पार्टी का परचम और कमल खिले, इस पर पूरी योजना हम लोग बना रहे हैं। कार्यकर्ता कमर कस के तैयार है, पूरी सरकार रात दिन मेहनत कर रही है।
क्योंकि अभी एक साल का समय, आपको लगता है चुनौतियां होंगी, क्योंकि विपक्ष के तौर पर समाजवादी पार्टी उपचुनाव के बाद से लगातार मैनपुरी की जीत और नेताजी के जाने के बाद एक संगठन में काफी बदलाव आया है। शिवपाल चाचा की वापसी हो गई है, डिंपल यादव सांसद बन गई है, आपको लगता है कि चुनौती होगी?
देखिए, चुनौती है, वो लोग काम कर रहे हैं, करें, लेकिन हम लोग धरातल पर काम कर रहे हैं और सिर्फ चुनाव आया है इसलिए नहीं काम कर रहे हैं। हम लोग लगातार कार्यक्रम चलाते रहते हैं। आप हमेशा देखते होंगे दो दो तीन तीन चार चार अभियान हमारा निरंतर चलता रहता है। हम जनता के बीच में हैं, जनता के साथ हैं, जनता के सुख दुख में शामिल हैं और ग्रास रूट पर हम काम कर रहे हैं। और जो विश्वास पूज्य प्रधानमंत्री जी के प्रति जनता का है, जिस तरह से गरीब खड़ा है, जिस तरह से किसान और नौजवान आज भारतीय जनता पार्टी की सरकारों के प्रति उनका भरोसा और विश्वास है, उस आधार पर हम कह सकते हैं कि कहीं कोई ऐसा कारण नहीं है कि उत्तर प्रदेश की धरती पर देश में मोदी जी के खिलाफ कोई वोट हो, ऐसा कहीं कुछ देखने को नहीं मिल रहा है।
एक प्रकरण और मंत्री जी है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में कल रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन हो रहा था, वहाँ पे एनसीसी के कुछ कैडेट्स हैं, उन्होंने अल्लाह अकबर के आप नारे वहाँ पे लगा दिए, इसको लेकर के जांच बिठाई गई। आपको क्या लगता है इस तरीके की चीजें रिपब्लिक डे पर होना?
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल जांच होनी चाहिए। देखिए, ऐसे ही ये दूषित मानसिकता के लोग हैं, इनको भारत का विकास अच्छा नहीं लगता और ये साजिशें समय-समय पर करते रहते हैं। अब जो एनसीसी के कैडेट हैं, सोचिए कि ये नए उम्र की हमारा जो भावी भारत है, हमारा जो भविष्य है, ये जो छोटे हमारे जो छात्र हैं, हमारे जो छोटे भाई हैं, उनके मन में किस तरह का बीज बोने का प्रयास होता है। और जब हम लोग कहते हैं कि ऐसी संस्थाओं से भी देश के खिलाफ साजिशें होती हैं, तो दुनिया भर का बखेड़ा करने का प्रयास करते हैं लोग। ये क्या है?
आप गणतंत्र दिवस एक राष्ट्रीय पर्व में आप शामिल हो रहे हैं और उस समय इस तरह के नारे
आपको पॉलिटिकली ड्रिवन लगता है या अंदर यूनिवर्सिटी के अंदर इस तरीके की विचारधारा चल रही है?
नहीं, वो सदैव से जो एक मानसिकता है, एक दूषित जो मानसिकता है, जो भारत के खिलाफ साजिश करती रहती है, नाकाम साजिशें किया है जिन लोगों ने, ये उन लोगों का एक कुत्सित प्रयास है और कुछ नहीं है। वो एक फ्रस्ट्रेशन में भारत विरोधी जो मानसिकता है उसका एक प्रदर्शन वो करने की जो परंपरा जैसी बना लिए हैं लोग, वो उसका एक है बस ये, और कुछ नहीं है।
अलीगढ़ का ही एक वीडियो भी वायरल आया, वहां पे एक टीचर ने आप गणतंत्र दिवस के मौके पर राष्ट्रगान गाने से इनकार कर दिया। आपको लग रहा है इस तरीके की चीजें भी हो रही हैं स्कूलों में?
ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, निश्चित तौर पर इसकी जांच होनी चाहिए और ऐसे लोगों को किसी भी सूरत में ऐसी संस्थाओं में नहीं स्थान मिलना चाहिए, ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
आखिरी सवाल है, स्वामी प्रसाद मौर्य को लेकर क्या कहेंगे? लगातार रामचरितमानस को लेकर के बयान देना, उनका स्टैंड बदल नहीं रहा है और अभी भी लगातार इस तरीके के बयान हो रहे हैं।
देखिए, ये लोग आ, ऐसे ही बातों को बनाकर इस तरह की राजनीति की रोटी खाते रहे हैं। अभी पिछले पाँच साल इनको कुछ याद नहीं आया जब ये मंत्री थे, और आज इस तरह का बयान देकर चर्चाओं में बना रहना, बस अब जनता वो सोचते हैं वही जनता है। जनता बहुत जागरूक है, दो ही चीज है, या तो चर्चा में बने रहना या सच में उनको डॉक्टर की आवश्यकता है। है ना, दिखाना चाहिए कि वास्तव में उनकी मन स्थिति स्थिर है, ठीक है कि नहीं है, या कहीं कुछ दवा ववा की जरूरत है।
साफ तौर पर मंत्री हैं अनिल राजभर, हमसे बातचीत की है और सीधे तौर पर आप निशाना साधा है विपक्ष की बातों को लेकर के और कहीं ना कहीं जिस तरीके की घटना अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में है उसको लेकर के भी कहा है कि इस पर कार्रवाई होनी चाहिए और ऐसी मानसिकता पर रोक लगे। लखनऊ से कैमरामैन गौरव के साथ अभिषेक मिश्रा, आज तक।